पंचकूला हिंसा और देशद्रोह के मामले में हनीप्रीत सहित तमाम आरोपियों को आज पंचकूला में विशेष सी बी आई अदालत में पेश किया गया। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए इनकी पेशी हुई।
ग्यारह जनवरी दो हज़ार उन्नीस को एक बड़ा फैसले का दिन है। पंचकूला में सी बी आई कोर्ट द्वारा गुरमीत राम रहीम पर एक और बड़ा फैसला जो है सुनाया जाना है। पत्रकार रामचंद्र छत्रपति हत्या मामले में फैसला सुनाया जाएगा। आखिरकार सोलह साल के संघर्ष के बाद उनके बेटे अंशुल छत्रपति को पूरी उम्मीद है कि ग्यारह जनवरी को उन्हें न्याय मिलेगा। इसको लेकर जहां पंचकूला में सुरक्षा व्यवस्था कड़ी कर दी गई है, इस वक्त मैं दिखाना चाहूंगी पंचकूला की कोर्ट की तरफ जितनी भी गाड़ियां जा रही हैं वहां तमाम गाड़ियों की जो है चेकिंग की जा रही है। ये आप देख सकते हैं पुलिस अधिकारी यहाँ पर हैं, पुलिस कर्मचारी हैं जो हर गाड़ी को खोलकर अंदर कितने लोग हैं, क्या गाड़ी में क्या सामान है, किस तरह का सामान लेकर जाया जा रहा है कोर्ट परिसर की तरफ, इन तमाम चीज़ों की चेकिंग की जा रही है। कोर्ट परिसर जो है ये चेकिंग है। इसके साथ ही आप ये देख सकते हैं यहाँ भी एक गाड़ी आई है, इसकी भी चेकिंग की जा रही है। न केवल इस रास्ते की बल्कि कई ऐसे और भी रास्ते हैं जहां पर पंचकूला में जितने भी कोर्ट की तरफ जाने वाले रास्ते हैं उन तमाम रास्तों पर इसी तरह से हैवी बैरिकेटिंग जो है वो की गई है और इसी तरीके से जा, आने जाने वाली गाड़ियों की चेकिंग की जा रही है। आने वाले दिनों में चेकिंग और ज़्यादा सख्त हो जाएगी। इसके अलावा यहाँ पर गाड़ियों की आवाजाही जो है बंद कर दी जाएगी, जो लोग हैं उनको भी जाने से रोका जाएगा, केवल कोर्ट परिसर से संबंधित लोगों को यहाँ जाने दिया जाएगा। आपको बता दें पच्चीस अगस्त दो हज़ार सत्रह को जब राम रहीम को बीस साल की सजा के लिए जो दोषी करार दिया गया था उस दो साधियों के बलात्कार आरोप में, उस वक्त जिस तरह से दंगे राजधानी हुई थी उसके बाद ये पुलिस के लिए बड़ी चुनौती है कि इस बार कोई चूक ना रहे। और इसके चलते आज पंचकूला पुलिस लाइन में टीयर गैस स्क्वाड द्वारा अभ्यास भी किया गया, जिस ट्रेनिंग सेशन में पुलिस अधिकारियों द्वारा आंसू गैस के गोले दागे गए, उनके द्वारा प्रैक्टिस की गई और ये सब जो है पंचकूला पुलिस के डी सी पी कमलदीप गोयल के निर्देशानुसार हुआ है। और अभी भी जो पूरी सुरक्षा व्यवस्था की जा रही है ग्यारह जनवरी के फैसले को लेकर की जा रही है। पंचकूला से मेरे सहयोगी विजय के साथ Haryana News के लिए उमंग शरान।